एवरीवन, तो चलिए सीखते हैं अनोखे शब्दों की इंग्लिश। तो फर्स्ट है गोबर। गोबर को इंग्लिश में कहते हैं काउडंग। काउडंग ये जो आपके सामने इमेज दिख रही है ये गोबर के उपले हैं, तो इन्हें इंग्लिश में कहेंगे cow dung cake. Cow dung cake. Next है, इसे कहते हैं कीचड़। कीचड़ और कीचड़ को इंग्लिश में कहेंगे mud, M U D mud. Next है सड़कों में ये होने वाले गड्ढे। सड़कों के गड्ढे को हम इंग्लिश में कहते हैं पोट होल्स या फिर पिट, पोट होल्स या पिट। नेक्स्ट है गंदगी, और गंदगी को इंग्लिश में कहेंगे dirt, D I R T dirt. फिर है धूल, और धूल को इंग्लिश में कहते हैं डस्ट। डस्ट, जब धूल उड़ती है तो कुछ इस तरह की दिखाई पड़ती है, तो उसे कहेंगे डस्ट। नेक्स्ट है पसीना, और पसीना को इंग्लिश में कहते हैं स्वेट, स्वेट। नेक्स्ट वर्ड है मैल। बच्चों को गंदगी के कारण हाथ पैर में मैल हो जाता है, तो उसे इंग्लिश में कहेंगे स्कम, स्कम। नेक्स्ट वर्ड है महक, और महक को इंग्लिश में कहते हैं स्मेल। स्मेल जैसे फूलों की महक होती है उस तरह से। नेक्स्ट है खुशबू। खुशबू, खुशबू को इंग्लिश में कहते हैं फ्रेग्रेंस, फ्रेग्रेंस। नेक्स्ट वर्ड है सड़न। सड़न को इंग्लिश में कहते हैं रोट, और सड़ी हुई सब्जियों को कहेंगे rotten vegetables, rotten vegetables. Next है बासी, यानी कि बासी खाना, तो बासी खाना को इंग्लिश में कहेंगे stale food, stale food. Next है बदबू, और बदबू को इंग्लिश में कहते हैं ओडोर, ओडोर। नेक्स्ट हमारा वर्ड है फफूंद। जैसे ब्रेड वगैरह में फफूंद लग जाता है तो फफूंद लगा हुआ खाना को कहेंगे musty food, musty food. Next है मुरझाया हुआ, और मुरझाया हुआ फूल को इंग्लिश में कहते हैं wilted flower, wilted flower. Next है खिला हुआ फूल, और खिले हुए फूल को इंग्लिश में कहते हैं blooming flower, blooming flower. So that is it for today's video guys. If you find this video useful and informative then please hit the like button and also subscribe to my channel. Thanks for watching.